Categories in Moodle पर spoken tutorial में आपका सौगत है इस tutorial में हम NIMD के बारे में सीखेंगे Course Categories Categories and Subcategories कैसे बनाए Categories पर कारे कैसे करें इस tutorial को record करने के लिए मैं उपियोग कर रही हूँ Ubuntu Linux OS 16.04, XAMPP 5.6.30 से प्राप्ट, Apache, MariaDB और PHP Moodle 3.3 और Firefox Web Browser आप अपनी पसंद के केसी भी Web Browser का उपियोग कर सकते हैं हाला कि Internet Explorer का उपियोग ना करें क्योंकि इसके कारण प्रदर्शन में कुछ दिसंगतियां आती हैं इस tutorial के शिक्षार्थियों की मशीन पर Moodle 3.3 संसापित होना चाहिए यदि नहीं है तो कृपिया इस वेब साइट पर संबंदित Moodle टुटोरियोग का अनुकरन करें ब्राउजर पर जाएं और Moodle Home Page खोलें सुनिश्चत कर लें कि ZAMP Service चल रहा है अपने Admin Username और Password के साथ Login करें अब हम Admin Dashboard में है वाइं और पर Site Administration पर क्लिक करें Forces टेब और फिर Manage Courses and Categories पर क्लिक करें हम Course and Category Management टाइटल के साथ पेज पर जाएंगे अब समझते हैं कि Course Category क्या है Course Categories साइट यूजर के लिए Moodle Courses सहियोजित करने में मदद करता है नई Moodle साइट के लिए Default Category Miscellaneous है कोई भी नया कोर्ट Default रूप से इस Miscellaneous Category को Assign किया जाएगा हाला कि शिक्षकों और छात्रों के लिए उनका Courses खुझ न मुश्किल होगा Courses पर जाना आसान बनाने के लिए उन्हें Categories में Assign किया जाना चाहिए नई संस्थान Courses को Campus या Department द्वारा संयोजित करते है अधिक इस पश्टा के लिए वर्नास्मक नाम रखना अच्छा है हम आगे बढ़ेंगे और Department से अपने Courses संयोजित करेंगे उधारन सरूर हमारी Math Category में सभी Math Courses होंगे Moodle साइट पर वापस जाते है पहले हम Course and Category Management पेज ले आउट समझेंगे वाइं और पर हमारे पास Navigation Block है और दाइं और पर Content Region है Content Region दो कॉलम्स में विभाजित है बाया कॉलम Course Categories दर्शाता है दाया कॉलम चैनित Category के सहत Courses दर्शाता है Default Root से ये Miscellaneous Category में Courses दिखा रहा है ये दरश्य दाइं और इस्थित menu से बदला जा सकता है Options को देखने के लिए Down Arrow पर क्लिक करें अब Course Categories पर क्लिक करें ये केवल Course Categories दिखाने के लिए दर्श्य बदलता है फिर से Arrow पर क्लिक करें और केवल Course को देखने के लिए दर्श्य बदलें Categories पर क्लिक करें ध्यान दे कि अब एक नया ड्रॉपडाउन बॉक्स पर दर्श्य होता है ये Category ड्रॉपडाउन है यहां हम Category का चैन कर सकते हैं इसके लिए हम Courses सिखाना चाहते हैं बर्तमान में इसमें केवल Miscellaneous Category है अब दर्श्य को वापस Course Categories and Courses में बदलें अब हम Category जोडने के लिए Create New Category लिंक पर क्लिक करेंगे Parent Category ड्रॉपडाउन बॉक्स पर क्लिक करें और टॉप चुने Category Name में Mathematics टाइप करें Category ID नंबर Optional फिल्ड है यह Offline Courses के साथ Course पता करने के लिए Admin Users के लिए है जदी आपका College Categories के लिए ID का उपयोग करता है तो आप यहाँ उस Category ID का उपयोग कर सकते हैं यह फिल्ड अन्ने Moodle Users को नहीं दिखता है अभी के लिए मैं Category ID खाली ही छोड़ दूँगी Description Box में मैं टाइप करूँगी Text All Mathematics Courses will be listed under this category फिर Create Category बटन पर क्लिक करें अब हम Course Categories and Courses क्यूँ में हैं? यहाँ हम अब दो Categories देख सकते हैं Miscellaneous और Mathematics इन Categories को आगे सही उज़त करते हैं First Year Maths Courses और Second Year Maths Courses भिन करते हैं इसके लिए हम Mathematics Category के अंदर First Year Maths नामक एक सब-Category बनाएंगे सुची बट Categories के उपर Create New Category लिंक फर क्लिक करें सब-Category बनाना Category बनाने के समान ही है Parent Category के रूप में Top का 10 ना करें बजाए बह Category चुने जिसके अंदर ये सब-Category सम्मंदित होनी चाहिए अतहाँ यहां हम Category Name में First Year Math टाइप करेंगे उसके बाद हम Description टाइप करेंगे और Create Category बटन पर क्लिक करेंगे ध्यान दें कि बाइं और पर Category 3 format में सूची बद है Category जिसमें सब-Categories है उसमें उसका दिस्तार और छोटा करने के लिए एक Toggle आइकन है Category की दाइं और सीन आइकन पर ध्यान दें आइकन पर जाकर देखें की वे क्या है आई केटगरी को छुपाने के लिए एक शिपी केटगरी में उसी को इंगेज करने के लिए Cross Eye होगी Arrow Category को उपर या नीचे ले जाने के लिए इसमें Setting Gear आइकन भी है जो Menu है जैसे की नीचे Arrow द्वारा दिखाया गया है Miscellaneous Category के लिए Settings Gear आइकन पर क्लिक करें इसमें Category से सम्बंदित Options हैं जैसे Edit, Create New, Sub Category, Delete, आदी इस Menu को बंद करने के लिए पेज पर कहीं और क्लिक करें मैं बेहतर द्रशे के लिए Buying Over पर Navigation Menu को छोटा करती हूँ अब Mathematics Category के लिए Settings Gear आइकन पर क्लिक करें ध्यान दें कि सब Categories को Sort करने से सम्बंदित यहां 4 अतिरिक सब Menus हैं वे सभी Categories चिनकी सब Categories हैं उनके ये Menu Items होंगे Gear आइकन की Dine Over की संख्या उस Category में Forces की संख्या को Inget करता है Category सूची के नीचे वहां Charting Options है आख्री में सब Category की Parent Category को बदलने के लिए Option है इस Option का उप्योग करने के लिए आपको सब Category के आगे सित Check Box को चेक करना होगा फिर नई Parent Category चुने और Move पर क्लिक करें हम अभी इस Option का उप्योग नहीं करेंगे इसी के साथ हम इस Tutorial के अंध में आ गए है संचेप में इस Tutorial में हमने सीखा Course Categories Categories and Sub Categories कैसे बनाएं Categories पर कारे कैसे करें यहां आपके लिए एक नियत कारे है Mathematics में एक नया Sub Categories Second Year Math जोड़ें Categories Misclaneous दिलीट करें निमलिखित लिंक पर मौजूद वीडियो Spoken Tutorial प्रोजेक्ट को सारांशित करता है करपया इसे डाउनलोड करें और देखें Spoken Tutorial टीम कारेशालाएं आयो जित करती है और प्रमाडपत देती है अधिक जानकारी के लिए क्रिपया हमें लिखें क्रिपया इस पोरम में समय के साथ अपने प्रशनों को पोस्त करें इस पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट NME ICT MHRD भारत सरकार द्वारा विद्पोशित है इस मिशन पर अधिक जानकारी दिखाई गई लिंक पर उपलब्ध है ये स्क्रिप्ट विकास द्वारा अनुवादित है मैं जया अब आप से विज़ा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद